अस्सलाम वालेकुम students and welcome back to our YouTube channel. आप देख रहे हैं M Ahmad Nazeer channel. जी स्टूडेंट्स, आज का हमारा 9th class की biology के चैप्टर नंबर 1 का lecture 6 है। प्रीवियस लेक्चर में हमने levels of organization के आ, कुछ पार्ट्स देखे थे। आ, बेटा हमने पहले देखा था एटॉमिक और सब एटॉमिक लेवल क्या होता है, उसके बाद हमने मॉलिक्यूलर लेवल देखा, organelle and cell level, tissue level, और आज का जो हमारा लेवल है वो है organ and organ system level. जैसे बेटे हमने पहले देखा कि डिफरेंट एटम्स मिलते हैं तो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, मॉलिक्यूल्स डिफरेंट वे में अरेंज होते हैं तो ऑर्गेनेलिज बनाते हैं, डिफरेंट ऑर्गेनेलिज मिलती हैं तो सेल बनते हैं, फिर similar cells performing similar functions मिलते हैं तो वो क्या करते हैं, टिश्यूज़ बनाते हैं। अभी आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें भी कुछ ऐसा ही है कि सिमिलर टिश्यूज़ यानी कि रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करने वाले टिश्यूज़ जो है वो आपस में मिलेंगे तो क्या बना देंगे, एक ऑर्गन बना देंगे। तो ये जो टॉपिक है organ and organ system level, ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन भी है क्योंकि ये पास्ट पेपर का लॉन्ग है। अगर ये सवाल आता है तो आपने क्या करना है, पहले ऑर्गन की डेफिनेशन है, फिर ऑर्गन की एग्जांपल से उसे एक्सप्लेन करेंगे, then organ system की डेफिनेशन और फिर उसकी एग्जांपल से उसे एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते बेटे ऑर्गन की डेफिनेशन में क्या होगा। सबसे पहले कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स, क्योंकि यूनी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में तो हो नहीं सकता ना ऑर्गन, वो तो सिर्फ एक ही सेल पर कंसिस्ट करते हैं, वो तो इवन टिश्यू लेवल तक भी नहीं जाते। ठीक है, तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के अंदर क्या होगा, एक से ज़्यादा किस्म के जो टिश्यूज़ हैं, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा टिश्यूज़ मैं लिख देती हूँ प्लूरल, टिश्यूज़ मिलते हैं जो कि क्या करते हैं, रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं, रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं। और वो फंक्शन बेसिकली किसका फंक्शन बन जाता है, वो फंक्शन बन जाता है एक ऑर्गन का फंक्शन बन जाता है। ठीक है, क्या कहा मैंने कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर काफ़ी ज़्यादा टिश्यूज़ मिलते हैं, वो टिश्यूज़ मिलके रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं, और वो जो रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं वो बेसिकली किसका यूनिट बन जाता है, वो मिलके ऑर्गन बन जाता है। ठीक है, जो डिफरेंट टिश्यूज़ होती हैं किसी भी ऑर्गन के, वो स्पेसिफिक होते हैं स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। ठीक है, मतलब कि ज़रूरी नहीं एक आधे टिश्यू से मिलकर नहीं बनता, यानी कि हम कह लें कि ये है टिश्यू ए, ये है बी और ये सी। फॉर एग्जांपल तीन टिश्यूज़ हैं, इसने अपना कोई और काम करना है, इसका अपना काम है, इसका अपना काम है, लेकिन जब ये तीनों मिलेंगे, क्योंकि ये फंक्शन रिलेटेड फंक्शन ही है आपस में, जब ये तीनों मिल जाएंगे तो इन तीनों के मिलके जो फंक्शन परफॉर्म हो रहा होता है वो होता है ऑर्गन का फंक्शन। ठीक है, अच्छा, अब हमारी बॉडी में डिफरेंट ऑर्गन्स है, क्या आप कुछ ऑर्गन्स के नाम दे सकते हैं? हम दे सकते हैं ब्रेन इज़ एन ऑर्गन, ठीक है, स्टमक, ऐसे ही है, लंग्स। तो डिफरेंट फंक्शंस हैं हमारी बॉडी में जो डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। एक और दे देते हैं हम किडनी का, अब आपको पता है कि ब्रेन जो है वो क्या करता है, मैसेज ट्रांसफ़र करता है, मैसेज कंडक्ट करता है। स्टमक जो है वो डाइजेशन करता है, लंग्स जो है वो रेस्पिरेटरी फंक्शन परफॉर्म करते हैं, किडनी जो है वो यूरिन बनाने में हेल्प करती है, ठीक है। तो क्या होता है कि ऑर्गन्स जो है वो डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करते हैं और हमारी बॉडी में डिफरेंट ऑर्गन्स मौजूद हैं। बेटे हम ऑर्गन के फंक्शन को या किस तरह से डिफरेंट टिश्यूज़ मिलकर ऑर्गन्स बनाते हैं, इसे हम समझेंगे एक एग्जांपल से। तो एग्जांपल क्या है जी स्टूडेंट, तो आप देखें यहाँ पर मैं ट्राई कर रही हूँ स्ट्रक्चर बनाने का एक। ये मैं किसका स्ट्रक्चर बना रही हूँ, स्टमक का, ठीक है। आप देखेंगे बेटा कि जो स्टमक है ये एक ऑर्गन हमें नज़र आ रहा है, लेकिन ये डिफरेंट टिश्यूज़ से मिलकर बना है। लेकिन ना हम यहाँ पे लिख लेते हैं कौन कौन से टिश्यूज़ हैं। एक हम लिख लेते हैं कि मस्कुलर टिश्यू, ठीक है, और दूसरा हम लिख लेते हैं एपिथेलियल टिश्यू। मैंने दो नाम लिखे हैं यहाँ पे, एपिथेलियल टिश्यू और मस्कुलर टिश्यू। इनके फंक्शन देखते हैं कि जो पहले वाला मैंने बोला है, आपको पता है स्टमक का फंक्शन क्या होता है, स्टमक का खुद का फंक्शन क्या होता है, ओवरऑल फंक्शन वो होता है कि स्टमक एक तो करता है, हम कह लें डाइजेशन, बेसिकली इसका काम है डाइजेशन ऑफ फूड करना, तो डाइजेशन ऑफ फूड करता है। और उसके बाद स्टमक करता है storing of food. Storing of food का क्या मतलब है कि जब हम फूड खाते हैं तो वो फ़ौरन से तो नहीं पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम में से गुजर के चली जाती ना, थोड़ी देर के लिए तो वो स्टोर होती है स्टमक में, और स्टमक में स्टोर होके उसने कुछ फंक्शन भी परफॉर्म करने होते हैं ना फूड के साथ। तो जो मस्कुलर टिश्यू है बेटा, मस्कुलर टिश्यू क्या काम करेगा, आ, क्योंकि ये जैसे आप हमारी बॉडी के मसल्स होते हैं, आपके हाथ के मसल्स हैं, आप कैसे चाहो हाथ के मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो आप अपने हाथ को मोड़ सकते हो, मुट्ठी बंद कर सकते हो, रिलैक्स करो तो आप अपनी हथेली खोल सकते हो, ठीक है। तो मसल्स जो है बेसिकली वो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम करते हैं। तो यहाँ पर मस्कुलर टिश्यूज़ यही काम करेंगे कि ये स्टमक के जो लेयर है, ये वाली वॉल्स है, उन्हें कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेंगे। नीचे वाला जो एपिथेलियल मैंने लिखा है ना, एपिथेलियल का दूसरा नाम है ग्लैंडुलर टिश्यू। आपने बेटा याद रखना है कि ग्लैंडुलर का वर्ड जब भी आ जाता है इट मींस कि यहाँ पर बात होगी सिक्रीशन की। सिक्रीशन क्या है कि कोई ना कोई लिक्विड रिलीज होगा। तो एपिथेलियल मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि जो मस्कुलर टिश्यूज़ हैं, मस्कुलर टिश्यूज़ ये क्या काम करेंगे, ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करेंगे, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करेंगे, ठीक है। और जो एपिथेलियल टिश्यूज़ हैं या फिर ग्लैंडुलर टिश्यूज़ हैं, ये क्या क्या काम करेंगे बेटे, ये करेंगे सिक्रीशन करेंगे। और किस चीज़ की सिक्रीशन करेंगे, उस चीज़ का नाम है गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक का जो वर्ड है ना बेटा, गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक का वर्ड ही यूज़ होता है स्टमक के लिए, ठीक है।
तो जब स्टमक के अंदर फूड एंटर हुई, उसका पर्पस है कि इस फूड को, ये फूड के बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स हैं, इस फूड को ब्रेक डाउन किया जाए, स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में तोड़ा जाए। तो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में तोड़ने के लिए ज़रूरी है कि उसके ऊपर हम एंजाइम्स ऐड करें, ताकि एंजाइम क्या करें कि मैक्रो मॉलिक्यूल्स को तोड़ते जाएं, उनके बॉन्ड्स को, और उन्हें वापस जो है वो माइक्रो मॉलिक्यूल्स में और सिंपल मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करें। तो वो एंजाइम्स रिलीज़ होंगे कहाँ से? एपिथेलियल टिश्यू से। ये एक टिश्यू का काम हो गया। और दूसरा है अब कि जो एंजाइम्स रिलीज़ हुए हैं, जो गैस्ट्रिक जूस रिलीज़ हुआ है, वो हर हिस्से पे इजीली लग जाए, ठीक है, ताकि वो बॉन्डिंग तोड़ने में आसानी हो सके। तो उसके लिए ज़रूरी है कि इन्हें मिक्सअप भी किया जाए, यानी कि एंजाइम्स को फूड के पार्टिकल्स के ऊपर यहाँ पर जो मौजूद है मैक्रोमोलिक्यूल्स, उनके ऊपर अच्छे से हमने क्या करना है, मिक्सअप करना है। तो उस मिक्सिंग के लिए क्या होता है, देखिए स्टमक के अंदर तो कोई ऐसी चम्मच मौजूद नहीं है या कोई और चीज़ मौजूद नहीं है कि इसे मिक्सिंग किया जाए। तो उसके लिए यही होगा कि क्या होगा, स्टमक के जो मस्कुलर सेल्स, मस्कुलर टिश्यूज़ हैं, वो कभी बंद होंगे, कभी खुलेंगे, कभी बंद होंगे, कभी खुलेंगे, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट होंगे, रिलैक्स होंगे। तो उस वजह से फिर इजीली मिक्सिंग अप हो जाएगी इस गैस्ट्रिक जूस की फूड के साथ, तो वो उसे मैक्रोमोलिक्यूल्स को तोड़ते जाएंगे और माइक्रोमोलिक्यूल्स में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर ये डाइजेशन का प्रोसेस भी कंप्लीट हो रहा है और सिक्रीशन का प्रोसेस भी कंप्लीट हो रहा है। तो ये दोनों किस वजह से हुआ? ये दोनों हुआ मस्कुलर और एपिथेलियल। मस्कुलर टिश्यू का अपना काम था, एपिथेलियल का अपना काम था, लेकिन ये दोनों मिलके किसका काम बन गए? स्टमक का काम बन गए, यानी कि ऑर्गन का। ठीक है, आपको समझ आई बेटा यहाँ तक सारी? उसके बाद नेक्स्ट है organ system. Organ system level क्या है? ऑब्वियसली जैसे हमने बात की कि डिफरेंट ऑर्गन्स मिलते हैं सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करने के लिए या फिर रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हुए ऑर्गन का फंक्शन बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही ऑर्गन सिस्टम में भी है। यानी कि फिर से वही बात है कि जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, मल्टी सेलुलर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, उन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा ऑर्गन्स हैं, ठीक है, और वो ऑर्गन्स क्या करते हैं, रिलेटेड फंक्शन करते हैं, और वो रिलेटेड फंक्शन जो है वो फिर किसका फंक्शन बन जाता है, वो फंक्शन बन जाता है उस ऑर्गन सिस्टम का। अब ज़रा आप जो है कुछ ऑर्गन सिस्टम के नाम बताएंगे, ठीक है, कौन कौन से ऑर्गन सिस्टम है आपको पता होना चाहिए ना। देखिए एक है हमारी बॉडी में circulatory system, circulatory system, circulatory system जो है इसके ऑर्गन्स के नाम बता सकते हैं आप, ये पूरा सिस्टम है ना, तो कुछ ऑर्गन से मिलकर बना होगा। इसमें आ जाएगा बेटा हार्ट जो कि मेन पंपिंग ऑर्गन है, ब्लड वेजल्स आ जाएंगे और ब्लड आ जाएगा। ये चीज़ें मिली तो क्या बन गया, सर्कुलेटरी सिस्टम। ऐसे ही हम बात करें यूरिनरी सिस्टम के, यूरिनरी सिस्टम। तो बेटे यूरिनरी सिस्टम का काम जो है वो क्या है, यूरिन प्रोड्यूस करना। तो ये काम अकेला नहीं करता है यूरिन प्रोड्यूस करने का, इसमें जो है कौन-कौन से ऑर्गन्स आ जाएंगे इस सिस्टम में, किडनी आ जाएगी, यूरेटर आ जाता है, यूरिथ्रा आ जाता है, यूरिनरी ब्लैडर आ जाता है। तो मैंने यहाँ पे चार नाम बोले हैं इसमें और तीन नाम बोले हैं यहाँ पर, यानी कि डिफरेंट ऑर्गन्स जो कि रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं तो वो मिलके फंक्शन बन जाते हैं एक पूरे सिस्टम का। यहाँ पर भी ऐसे ही है। तो ऑर्गन सिस्टम की एग्जांपल को भी हम समझेंगे। आपकी बुक में जो एग्जांपल दी गई है वो दी गई है डाइजेस्टिव सिस्टम की। डाइजेस्टिव सिस्टम ऑर्गन में भी जो हमने पढ़ी वो भी इसी से ही रिलेटेड थी। तो डाइजेस्टिव सिस्टम बेटा जो है ये काफ़ी ज़्यादा ऑर्गन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। इसमें हम लिख देते हैं माउथ आ जाता है, माउथ में के बाद ओरल कैविटी आ जाती है, इसे हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में डिटेल से। ओरल कैविटी के बाद आप एसोफेगस वगैरह आ जाता है, खैर फिर स्टमक है, स्टमक के बाद आ जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद आ जाती है लार्ज इंटेस्टाइन। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ कुछ नाम लिखे हैं, इसके अलावा और बहुत से ग्लैंड्स भी हैं जो हेल्प करते हैं, जैसे कि पैंक्रियाज ग्लैंड है वो हेल्प करता है, लिवर एक ग्लैंड है वो हेल्प करता है डाइजेशन में। तो डिफरेंट ऑर्गन्स है। ओरल कैविटी का काम और है, स्टमक से चेंज है, स्टमक का काम कुछ और है, वो स्मॉल इंटेस्टाइन से चेंज है, यानी कि एक दूसरे से काम चेंज है, लेकिन है क्या रिलेटेड फंक्शन परफॉर्म करते हैं, यानी कि सबके मिल के काम करने से जो एक मेन पर्पस कंप्लीट होता है ना, वो क्या है, डाइजेशन ऑफ फूड कंप्लीट होता है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में जितने भी ऑर्गन्स इंक्लूड है वो सारे के सारे मिलके क्या करेंगे, वो सारे के सारे मिलके करेंगे डाइजेशन ऑफ फूड। तो वो जो फंक्शन होंगे इन सब का वो कम्प्लीटली फंक्शन बन जाएगा डाइजेस्टिव सिस्टम का, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इन सब का जो है फंक्शन क्या है, डाइजेशन ऑफ फूड। और डाइजेशन ऑफ फूड जो है वो फिर कंबाइंड फंक्शन किसका है, डाइजेस्टिव सिस्टम का है, ठीक है। तो बेटे आज हमने क्या देखा है, आज के टॉपिक में हमने देखा लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ लेवल देखा है, organ and organ system level, जिसमें हमने इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस किया है, जिसमें आप सबसे पहले ऑर्गन की डेफिनेशन देंगे जो कि आपकी बुक में लिखी हुई है, फिर आप उसे एक एग्जांपल से एक्सप्लेन करेंगे सारा कि किस तरह से स्टमक के अंदर कौन-कौन से जो हैं बेटा ग्लैंड्स सॉरी टिश्यूज़ मौजूद हैं और फिर वो टिश्यूज़ क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं जो कि मिलके फिर स्टमक का फंक्शन बन जाता है।